हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए पंजाब गवर्नमेंट के पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा निकली Legal Assistant की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए पंजाब गवर्नमेंट के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा Legal Assistant की वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है P P S C dot G O V dot in के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। जब आपका ये ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा तो आप नीचे देखेंगे right hand side open advertisement लिखा हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के एडवर्टीजमेंट आएंगे, जिसमें कि आपको जो Legal Assistant की वैकेंसीज वाला नोटिफिकेशन है उसे डाउनलोड कर लेना है, या फिर आप हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से भी इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए यहाँ पर Legal Assistant की वैकेंसीज निकली हुई हैं और legal officer means law officer की वैकेंसी। तो जो Legal Assistant है उसकी 36 वैकेंसीज हैं और जो लॉ ऑफिसर की पोस्ट है उसके लिए 3 वैकेंसीज हैं। इस प्रकार से आप कह सकते हैं तो टोटल यहाँ पर 39 वैकेंसीज हैं। ये जो वैकेंसीज हैं पंजाब गवर्नमेंट के जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ पर आपको एज ए Legal Assistant या फिर लॉ ऑफिसर जॉब करने का चांस मिलेगा। तो दोस्तों, ये जो लीगल वैकेंसीज हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में हैं, जैसा कि हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग वैकेंसीज हैं, लेकिन हैं सभी लीगल की वैकेंसीज। तो यहाँ देखिए टोटल आपकी जो है इस प्रकार से सारी वैकेंसीज आ जाएंगी। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपको सैलरी क्या पे की जाएगी। तो सैलरी यहाँ पर है 35,400, ये फिक्स सैलरी है जो कि यहाँ पर आपको मिलने वाली है। खास करके जब आपका प्रोबेशन पीरियड होगा उस टाइमिंग पे 3 साल का आपका प्रोबेशन पीरियड होगा स्टार्टिंग में, उसके बाद जो आपका वहाँ का पे स्केल है वो आपको मिलेगा। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशंस की दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर पोस्ट का नाम तो Legal Assistant है ही, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए अलग-अलग, अ, क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं, लेकिन सब में एक कॉमन है कि आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए। जैसे पहले एडवर्टीजमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, और इसके साथ साथ कम से कम 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी बार में वर्क करने का, means as a advocate work करने का कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। इसी प्रकार दूसरा एडवर्टीजमेंट है, वहाँ पर भी आपके पास जो है लॉ डिग्री होनी चाहिए, मिनिमम सेकेंड क्लास की डिग्री मीन्स जो 50% है, कम से कम इतने मार्क्स आपके होने चाहिए तभी यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, प्लस 2 ईयर का एक्सपीरियंस। इसी प्रकार जो तीसरा है उसमें भी ऐसे ही मांगा गया है, मीन्स यहाँ जितना भी है वैकेंसीज तो total vacancies means law degree होनी चाहिए और कम से कम 2 ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए advocate वर्क करने का, तभी यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ जो क्वालिफिकेशंस आपकी काउंट की जाएंगी वो 29 जून 2022 ये लास्ट है जिस डेट से आपके सारी काउंट किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो जो आपकी एज लिमिट है मिनिमम 18 ईयर्स है और मैक्सिमम जो है 37 ईयर्स है। मीन्स 18 साल से लेकर के 37 ईयर्स के बीच के जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और जो कैटेगरी वाइज पंजाब गवर्नमेंट के, अ, लोगों को मिलती हैं छूट एज में, वो सारी छूट यहाँ पर आपको मिलेगी। यदि आप अदर स्टेट के हैं तो यहाँ पर आपको कोई छूट नहीं मिलने वाली, क्योंकि आप जनरल कैटेगरी में यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। और जो एज लिमिट है वो आपकी 1/1/2022 से काउंट की जाएगी। तो दोस्तों एग्जाम पैटर्न की अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए एक जो है आपका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का Legal Assistant के लिए। जो टोटल वैकेंसीज हैं सभी के लिए कॉमन एग्जाम होने वाला है, जिसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, टोटल 480 मार्क्स के। यह सभी MCQs होंगे। मीन्स पार्ट ए में जो आपके क्वेश्चंस होंगे 100 क्वेश्चंस होंगे 400 मार्क्स के, और जो पार्ट बी है उसमें 20 क्वेश्चंस होंगे और 80 मार्क्स के होंगे। तो देखिए जो पार्ट ए है उसका सिलेबस अलग है आपका, जो पार्ट बी है जिसमें कि आपका जनरल नॉलेज है, लॉजिकल रीजनिंग है और मेंटल एबिलिटीज़ के 20 क्वेश्चंस होंगे। और ये जो एग्ज़ाम होगा आपका सभी जितने 36 पोस्ट हैं सभी के लिए कॉमन एग्ज़ाम होगा, और जो लॉ ऑफिसर की 3 पोस्ट है इनके लिए अलग एग्ज़ाम होगा। यहाँ पर देखिए जो एक क्वेश्चन है 4 मार्क्स का होने वाला है और जो एग्ज़ाम पेपर होगा वो केवल इंग्लिश में ही होगा। और बात कर लेते हैं निगेटिव मार्किंग की, तो यहाँ पर, अ, निगेटिव मार्किंग भी होने वाली है, मीन्स वन बाई फोर की, मीन्स एक गलत हो गया तो आपका एक नंबर कट जाएगा और एक सही हुआ तो आपको 4 नंबर मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जो एग्जामिनेशन होगा 2 घंटे का टाइम पीरियड होने वाला है इसका। और इसका जो रिटन एग्जामिनेशन है, मीन्स ये जो आपका एग्जामिनेशन का सिलेबस है वो भी इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों अगर बात कर लेते हैं application फ़ीस की, यदि आप पंजाब के रहने वाले हैं, S C S T candidate हैं या फिर ओबीसी कैंडिडेट्स हैं, तो आपके लिए यहाँ पर टोटल 750 रुपीज़ फीस है। एक्स सर्विसमैन्स के लिए जो है 500 रुपीज़ है, और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं या हैंडीकैप्ड पर्सन है उनके लिए 500 रुपीज़ है। और इसके अलावा जो अदर कैटेगरीज हैं उनके लिए 1500 मीन्स 1500 रुपये फ़ीस पे करनी होगी, और ये फ़ीस भी आपको ऑनलाइन ही पे करनी होगी, और जो application है वो भी आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। अब बात कर लेते हैं इसके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो देखिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ही ऑनलाइन अप्लाई करना होगा आपको। अ, जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं तो जो इसका स्टेप फर्स्ट होता है application फॉर्म का, उस मीन्स एक प्रकार से जो रजिस्ट्रेशन है 29 जून 2022 तक आप कर सकते हैं, रात 12 बजे तक। उसके बाद जो है जो इसका, अ, बैंक चालान है आपको प्रिंट करना है 30 जून 2022 से प्रिंट कर सकते हैं। और जो प्रिंटिंग सिस्टम जनरेटेड प्लान है उसकी लास्ट डेट है 7/7/2022, और जो इसको फीस भरने की जो लास्ट डेट है वो 8 जुलाई 2022 है। इस टाइम पीरियड में आपको इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना होगा।
तो दोस्तों अगर सिलेबस की बात करें, देखिए आपकी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं, यूनिट फर्स्ट है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, दूसरा है आपका unit second Indian penal code, और जो तीसरा है unit third Indian evidence act, और जो फोर्थ है यूनिट आपका कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर है, और जो फिफ्थ यूनिट है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, जिससे आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब उसके बाद जो पार्ट बी है आपका, जिसमें कि जनरल नॉलेज, लॉजिकल रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो दोस्तों उसका भी जो है सिलेबस हम आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर, इसे आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं, पढ़ के समझ सकते हैं। तो ये आपका टोटल इसका सिलेबस हो गया। और आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।